हलो दोस्तों वेलकम टू मैं न्यू वीडियो तो भाईयो आज मैं आपके लिए गाड़ी लेकर आया हूँ रहनों की काईगर काईगर ट्राइबर यह सेम सी गाड़ी आपको नाम मिलते जुलते से लगते हैं गाईज नाम ही इन्होंने ऐसे जो है रख रखे हैं यह काईगर ह है यह RX Z model है गाईज डियूल टॉन में मैनुवल ट्राश्मिशन के साथ है गाईज यह और बात करें यह टॉम मोडल आता है इसमें आपको चार विरेंट देखने के लिए मिलते हैं RX E, L, T और Z यह टॉम मोडल इसमें भी आपको जो है ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते ह थोड़ा सा गाईज इसको चूज करने में आपको असानी हो जाती है जैसे ही कि optional में आता है यह dual tone में आता है manual और automatic transmission के साथ आता है तो आपको customer को गईज यहाँ पर चूज करने में काफी जो है असानी वगएरा यह पर रहती है कि कौन सा विरेंट आपको चाहिए कौन से ज आपको यहां पर आपको जो इसकी डियरल मिल जाती है, Indicator की Placement यहां पर कर रखी है, Three आपको यहां पर Slice मिलते हैं, आगे आपको हेल लाइट वे यहाँ पर दो दे रखे हैं गईज इसके लो बीम के यह मिलता आपको हाई बीम आगे आप देखोगे यहाँ पर इन्होंने प्रोपर मैट का यहाँ पर यूज़ कर रखा है प्योर वीजन की यहाँ पर ब्रेंडिंग अंदर इन्होंने कर रखिया गईज और बात करें आगोई आगोई आप पर लाइसंस प्लेट के लिए मिल जाती है जगे यहाँ पर इन्होंने क्रोम की काफी यहाँ पर लाइनिंग यूज़ कर रखिया रहा है रहनों का काफी बड़ा लोगो आपको मिल जाता है यहाँ पर और बात कर रहें नीचे तो आपको यहाँ पर गाड़ी थोड़ी सी गंदिया वेज माइन मत करना यहाँ पर आपको जो साइब से करें ठाइर साइज की तो आपको टार मिलता है, साइज आपको 195, 60, 16 इंच का मिलता है, आगे डिस्क पर रियर में मिलेंगे आपको ड्रम ब्रेक, यहां पर मॉडल की ब्रेंडिंग आप कर रहे है, रेक्स जेट यहां पर ड्लो टोन वाल है तो आपको ब्लैक और रे क्योंकि sports गाड़ी आप इसे मान सकते हो तो काफी अच्छा ग्राउंड इसाप को आपको इसमें मिलेंगे और यहां पर आपको जो आपको साटर में मिलेंगी काफी हाइट के साथ यह दे रखिया तो काफी गाड़ी को हाइट जो है लोग पर वाइडिये करते हैं गाइस और एक बात कर लेते हैं यहां पर आप देखो रियर से एक बार गाड़ी का लोग ऐसी कुछ लिए करवी डिजायनिंति सा लगता है गाइस रियर से यह यहां पर व्रेंडिग ज्क्राइब और यहां पर बीस में के यहां पर मिल जाती है आपको ग्रेंटिंग यहां पर देखो और सेम यहां पर पोर्शन जो वो कंटीनीव हो रहा है गाईस एक पर पसेंजर साइड से आप गाड़ी का ओवर्विव ले सकते हो ऐसी कुछ गाड़ी जो लगती है काफी स्पोर्स गाड़ी लगते है जैसे बात कर लेते हैं जिसके भूट्स पेस की असे पहले हैं पर इसमें टीन प्रोट्स सेंसर मिल जाते है आप amendment कर देखो आप आपको टेपर टाइप में जो रही फड़क्र की प्लेसमेंट इसमें मिलेगी posit उपर से यहाँ पर आप देख सकते है वाड़ी का लोग तो यहाँ पर आपको मिल जाते है इसका शार्क फेन एंटीना गाइस और बात कर लेते हैं अब इसके boot space की open करने के लिए यहाँ पर आपको जो है इसका request sensor जो हो मिल जाता है यहाँ पर मिलता है आपको 405 लेटर का boot space यह थोड़ा सा इनोंने जो आइजनसी वालोंने यहाँ पर अपना smart वगएरा रख रखता गाइस उसका mind वगएर आप मत करना spare wheel की बात कर लेते हैं तो 165 ATR 14 इंच यह आपको standard size 8 इंच जो हो कम मिलेगा यहाँ पर और यहाँ पर यहाँ पर आपको parcel tray भी गाइस मिल जाती है कोई boot light वगएर आपको नहीं मिलेगी यहर वाली seat आप 6040 के साब से यहाँ पर split job कर सकते हो टांगने के लिए दोनों तरफ आपको hook इसमें provide key गी है guys और normal आप यहाँ पर इसे बंद job कर सकते हो कोई extra feature वगएर आपको नहीं मिलता और बात करें तो आपको यहाँ पर halosan light job मिलती है license plate के लिए यहर में भी इन्होंने skid plate यूज़ कर रखी है यहाँ पर देखो काफी satan का use job कर रखा है अब बात कर लेते हैं interior की उससे पहले आपको key दिखा देते है ऐसी कुछ आपको key मिलती है यह एक remote type C key दे रखी है यहाँ पर logo में जो जेता रेनो का और यहाँ पर आप जो है lock unlock वगएरा boot opening का यहाँ पर दे रखा button और यहाँ से आप इसकी light वगएरा जो है on off वगएरा जो है कर सकते हो चलते हैं इसके interior में वहाँ पर बात करते हैं यहाँ पर आपको जो काफी features में decent आपको मिलेंगे पर लेगे seat वगएरा को अपने height के साब से adjust कर लेते हैं यहाँ पर देखो बैस यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसके interior की उससे पहले हम इसका जो ignition on कर लेते हैं यहाँ पर देखो ऐसा कुछ आपको animation मिलेगा speedometer में यहाँ पर इसकी आपको display जो infotainment screen की देईगी है यहाँ पर हम बात कर लेते हैं आपको चारो power window मिल जाते हैं आपको auto down और auto अपके साथ मिलेगी यहाँ पर आपको जो ऐसे lock unlock वगेरा भी आप यहाँ से कर सकते हो ORVM fold unfold यहाँ से आप कर सकते हो गईज और इनको adjust भी आपको अंदर से ही करने के लिए option मिल जाता है यहाँ पर आपको AC wind मिल जाते हैं door unlock handle यहाँ पर दे रखा है जो आपको glossy में मिलेगा steering wheel की बात करें तो आपको leather wrap के साथ मिलेगा three spoke वाला यहाँ पर आपको stereo system के control मिल जाते हैं cruise control का option भी इसमें दे रखा है जिसे आप adjust वगेरा कर सकते हो fully digital आपको instrument cluster दिया गए 220 तक आपको मिलेगी marking वाइज speedometer में यहाँ पर temperature gauge यहाँ पर मिल जाता है आपको fuel gauge यहाँ पर engine की warning light वगएरा सभी मिलती रहती है kilometer वगएरा आपको यहाँ पर show होता है miles वगएरा और यहाँ पर आपको देख सकते हो digital आपको proper यहाँ पर show हो जाते है इसके आपकी speed वगएरा time वगएरा भी यह show करता है और इसमें आपको mode मिलते है तो उसकी आपको यहाँ पर display मिल जाती है modes वगएरा कि उसके हम आगे बात करते है steering wheel की बात कर लेता है तो यहाँ आप इसे tilt tilt कर सकते हो जो यहाँ टेलिसकोपी का option जो नहीं मिलेगा speedometer के surrounding area में भी आपको chrome की strip वगएर आपको मिल जाती है यहाँ पर मिल जाती है आपको wiper के control और यहाँ पर आपको दियेगा है इसकी light के control और नॉर्मन होरन की बात करें ऐसा कुछ आपको होरन मिलेगा 8 inch की आपको center console में मिल जाती है display जिसे आप गई on off वगएरा यही से कर सकते हो यहाँ पर आप देख सकते हो और बात करें तो आप इसमें android auto apple car play वगएरा इसमें चिला सकते हो तो यह आपको 4 speaker और 2 meter की option के साथ यहाँ पर मिलेगा proper आपको दिया गए hard plastic यहाँ पर भी इनोंने saturn का use कर रखा और बात करें यहाँ पर तो आप देख सकते हो गई एर बैग की बेंडिंग वेरा मिल जाती है क्योंकि इसमें आपको मिलते हैं चार एर बैग यहाँ पर आपको फ्रेमलेस वाला मिलता है आपको यहाँ पर यहाँ पर बात करें तो सेम पॉर्शन कंटीनी हो रहा है ऐसा कुछ गाइज विजीबिल्टी एरिया इसका रहने वाला है यहाँ पर आगे वाला डिफॉगर दे रखा हजाल लाइट के कंट्रोल लॉक वगर आप यहाँ से कर सकते हो गाड़ी को तो यहाँ पर हम और आपको में जटा है वाइरलेस चार्जर जिसे आप uncuff वगर्रा यह यहीं सेMusic कर सकते हो यहाँ पर आपको जो इसका बटन दे रखां लीडी ळाइट वगरा का यह यहँड़ यहाँ पर शू शू होती है और बात करें यह हम पिल जाता है तो हम नौर्मल मोड करेंगे तो आपको डबाना पड़ेगे है उसको नौर्मल मोड में अगह तो यहां पर भी आपको एक storage मिल जाती है जो इनकी गाड़ी में ही आना यह वाला system शुरू हुआ तो यहां पर भी आपको मिल जाती है storage वाला आपको options है और यहां पर बात करें तो आपको glove box मिल जाता है और इसको खोलने वगएरा के लिए यहां पर आपको जो magnet वगएरा का system मिलता है यहां पर देखो magnet का यहां पर system दे रखा है काफी अच्छा storage आपको इसमें मिल जाता है और बात करें तो यहां पर आपको यहां पर देखो आपको इसका fuel tank दिया गए जो आपको 40 लीटर की capacity के साथ मिलेगा चलते है इसके rear वाले पोर्शन में आगे वाले यहां पर देखो यहां पर देखो space वगरा leg space, thigh space और बात कर लेते हैं इसके head space की वह देखो काफी अचा आपको काफी जो नहीं होने वाले इसमें यहां पर हम बात करें तो power under के control मिल जाते हैं यहां पर glossy यूज़ कर रखा है यह वाला पैनल आपको proper plastic का मिलेगा और यहां पर soft touch यूज़ कर रखा है इन्होंने bottle holder, speaker की placement और यहां पर twitter आपको मिल जाता है यहां पर दो मिल जाता है, cup holder, यहां पर phone वगर रखने के लिए space दिया गया, तीनों बंदों के लिए यहां पर आपको seat winner रखने प्रविजन जो मिल जाती है, seats की बात कर लेता है, तो आपको leather seat मिलेंगी, guys यह यह देखो, यहां पर fabric और यहां पर इन्होंने leather यूज़ कर आपको बात करते हैं, आपको डशबोर लगते हैं, जरी रवरी seat से देखने में, main बात आती है, इसके engine की, उसकी बात कर लेते हैं, engine वगर आपको इसमें कौन सा प्रवाइड कर रहे हैं, क्योंकि गाड़ी में main concern रहता है, engine, lever है वह आपको यहां पर मिलेगा, इसके दो engine option मिलते हैं, एक तो आपको मिलेगा, नॉर्मल वाला, एक भाई हो आपको मिलेगा, इसमें टर्बो वाला, यह टर्बो वाला है, नॉर्मल की बात करें तो वो 71 भी एच्पी और अठान में एनम का टॉर्क आपको नकाल कर देगा, तो यह काफी powerful engine है, इस टर्बो वाला bonnet की बात करें तो decent bari bonnet जो आपको इसका मिल जाता है, और बात कर लेते हैं अब इसके dimension वगरा की तो 491 mm की आपको length मिलेगी, 1750 mm की width मिलेगी, 1605 mm की मिलेगी, आपको height जहाँ पर आप देख सकते हो, height आपको मिलेगी, 1605 mm की, ground clearance की बात कर लेता है, तो यह मिलेगी आपको 20 205 mm की, और बात कर लेते हैं, जब safety visor की, तो आपको ABS, EVD, child safety log, door azar warning, 4 airbag, airverse parking, camera मिल जाता है आपको, speed sensing auto door, lock, impact sensing auto door, unlock बगएरा की, सबी feature आपको मिल जाते हैं, तो features बगएरा के मामने में काफी जो है, इसको rich बना रखा है, और बात कर लेते हैं, प्राइस बगएरा की, इस model का price जो रहने वाला है, यह है guys, जो है manual में है, RXZ manual है guys, DT वाला, तो इसका price जो रहने वाला है, वो रहने वाला है guys, 10,22,990 रुपे इसका price रहने वाला, एक showroom की मैं बात कर रहा हूं, on road आपका state और city के साब से vary, जो कर सकता है, यही थी guys, आज की वीडियो मिलते है, किसी भी गाड़ी के रिलेटर आपकी क्वेरी है, तो आप Garnet Motor रहनो लुद्याना से जो है, कंटेक्ट कर सकते हो, description में मैंने इनका number जो हो दे रख्या guys, आप festival season में जो offer बगएरा चल रही है, आप उनका फाइदा जो हो ले सकते हो